डियर फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं जून 2017 एग्ज़ाम टेंथ क्लास का मैथमेटिक्स का क्वेश्चन पेपर। तो चलिए देखते हैं इसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए थे। आपको किसी भी क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन चाहिए जो अभी आप एग्ज़ाम देंगे तो उस क्वेश्चन पेपर को आप हमें सेंड करिए व्हाट्सएप नंबर eight four six nine zero double two five six eight पे, और उसका सोल्यूशन हम वीडियो के थ्रू अपलोड कर देंगे। वीडियो देखने के बाद ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, चूज़ करना है आपको, सही विकल्प चूज़ करने हैं। तो पहला है the value of three under root twenty seven is, तो आपको इसका वैल्यू जो है बताना है। थ्री बाहर है और ट्वेंटी सेवन जो है आपका कौन से टेबल में आता है ये आप बता सकते हैं। तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी सिक्स, तो आपका इसका जो आंसर है उसको थोड़ा सा ब्रेक करके निकालना पड़ेगा। इसके बाद में आपका जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें आपको the sum of roots of quadratic equation x square plus five x plus six equals to zero है, तो आपका सम ऑफ रूट्स बताने हैं इसके। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्ड है, बिंदु दे रखी है माइनस टू और फाइव, निम्न में से चतुर्थांत कौन से चतुर्थांत में यानी किस क्वाड्रेंट में स्थित है। ये माइनस एक्स जो होता है, माइनस एक्स आपका होता है सेकंड क्वाड्रेंट में और थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है, माइनस एक्स होता है, और फोर्थ में पॉजिटिव होता है एक्स, तो माइनस एक्स तो आपका ठीक है, और वाई आपका पॉजिटिव होता है फर्स्ट, फर्स्ट में पॉजिटिव होता है, सेकंड में भी पॉजिटिव होता है वाई आपका, तो आपका जो सेकंड क्वाड्रेंट में दूसरे में आएगा ये आंसर इसका, माइनस एक्स प्लस वाई जो है दूसरा है। इसके बाद में आ जाइए जो दो सौ रुपये पाँच वर्ष प्रति दस प्रतिशत के हिसाब से सरल ब्याज की जो गणना है आपको बतानी है, क्या उत्तर होगा उसका। पांचवा है वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र जो होता है पाई आर स्क्वायर होता है। इसके बाद में आ जाइए फॉर्मूला ऑफ एरिया के बाद में रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, तो बहुपदों की जो ये है इसका योग बताना है। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन है, इसमें चतुर चतुर्भुज के तीन कोणों क्रम से क्रम से ये हैं, तो चौथा कोण आपको निकालना है। तो 360 डिग्री चतुर्भुज के कोणों का योग होता है, तो 360 में से ये तीनों कोणों को जोड़ करके घटा देंगे तो उत्तर आ जाएगा आपका। तीसरा है एक वर्गीय वर्ग की परिमाप फोर ए है, सही बात है, तो इसके भुजा की लंबाई क्या होगी, तो एक भुजा की लंबाई केवल ए होगी, ठीक है, ए ए चार भुजाएं हैं तो फोर ए है तो एक भुजा ए होती है। इसके बाद में three root under root nine three root three का मान क्या होगा ये आपको बताना है। तो थ्री का रूट जो तो थ्री होगा और थ्री अंडर रूट थ्री होगा, तो ये हो जाएगा three into three nine into nine into three twenty seven root three हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद में आ जाइए फिफ्थ क्वेश्चन पे, तो यहाँ पे if the equal angle of a isosceles triangle is fifty degree centigrade each of the then find unequal angle is, कितना होगा आपका। दो जो इक्वल एंगल है इसमें दे रखे हैं, आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो आइसोसेलेस में आपके जो दो एंगल होते हैं पचास पचास सौ, तो तीसरा एंगल जो है अनयूनिक जो अस्सी डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आ जाइए, सही जोड़ी बनानी है तो कॉलम ए से कॉलम बी को मैच कर देना है। तो सबसे पहले आपको मोड और मीडियन का आपको अर्थमेटिक मीन किसका फॉर्मूला होता है और बहुलक का फॉर्मूला अगर आपको याद है तो ये दोनों फॉर्मूला आपके सामने लिखे हुए हैं। उसके बाद में sine ninety minus theta, sine ninety minus theta क्या होता है और कोस नाइन्टी माइनस थीटा और टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, ये आपको बता देना है। इसके बाद में चलिए सत्य असत्य की जांच करनी है तो यहाँ पे समीकरण दी गई है, तो इसकी वैल्यू जब x बराबर एक हो तो ये क्या इक्वल हो जाएगा दो के, ये आपको बताना है। Y का मान दो हो जाएगा क्या। अब इसमें समीकरण में x की वैल्यू पुट करेंगे तो आपको पता चलेगा, x की वैल्यू एक रखें तो x हो जाएगा आपका, इधर आ जाएगा तो माइनस फोर टू हो जाएगा, y बराबर टू अपॉइंट टू, ये सही है आपका बिल्कुल। तो सत्य असत्य की इस तरह से जांच करनी है आपको, ये सारे क्वेश्चंस आपके सत्य असत्य के हैं, आप आराम से इसको देख लीजिए। इसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे। आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं इस बार, तो ज़रूर देखिएगा, भूलिएगा नहीं कि सारे क्वेश्चन पेपर्स 2016, 17, 18, 19 के सारे डाल दिए गए हैं जून और दिसंबर के, तो उनसे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। आपको 70% टू 60% स्कोर इन्हीं क्वेश्चन पेपर से हो जाएगा। तो यहाँ पर है आपका ये एक एक वर्ड में आपको आंसर देना है, एक एक वाक्य में देना है। The equation for which the graph is straight line is called क्या कहलाता है ये बताना है। इसके बाद में what will be the duplicate ratio of nine ratio twenty five, तो ट्वेंटी फाइव और नाइन का डुप्लीकेट रेशो आपको बता देना है। इसके बाद में what is the arithmetic mean of first five natural numbers, ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा जा रहा है। What is the probability of happening of a certain event, एक सर्टेन इवेंट होने की निश्चित घटना की प्रोबेबिलिटी जो है आ, क्या होती है ये आपको बतानी है, उसकी हमेशा एक ही होती है। उसके बाद में पांचवा जो है इसमें चतुर्भुज चक्रीय चतुर्भुज है जिसके एक कोण का मान 100 डिग्री है, तो इसके सम्मुख कोणों का मान कितना होगा ये आपको बताना है। इसके बाद में जो है सेक्शन बी की बात करें तो यहाँ पे दो जो संख्याएं हैं इनको घातों में दिया गया है, इनको डिवाइड कर देना है आपको। तो डिवाइड करते हैं तो क्या होती हैं, अगर संख्याएं बराबर हों तो घात जो है माइनस हो जाती है, तो आंसर जो आ जाएगा सेवन सात बटे पाँच की पावर जो है सात में से आठ घटा देंगे तो इसकी पावर तीन आ जाएगी। तो इसका जो तीन आ जाएगा तो सात इंटू सात इंटू सात हो जाएगा और नीचे हो जाएगा पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच, तो तीनों इसको मल्टीप्लाई करके जो आंसर निकाल सकते हैं। इसके बाद में और ऑप्शन में है इसका मान भी निकाल सकते हैं आप, जिसमें आपको दिया गया है एक बटे तीन का जो है घात वो तीन है और इसकी फिर से पावर टू है, तो इसका मान आपको निकाल देना है। इसके बाद में आ जाइए नेक्स्ट जो क्वेश्चन सात नंबर है, इसमें आपको x की वैल्यू निकाल देनी है जो आसानी से निकल जाएगी। फोर और दस का जो है तृतीय अनुपात आपको निकाल देना है, थर्ड प्रोपोर्शन क्या होता है। इसके बाद में आठवां जो है एक त्रिभुज का एक कोण तीस डिग्री तथा दूसरा कोण साठ डिग्री है, तो तीसरे कोण को ज्ञात करना है आपको। इसके बाद में और ऑप्शन में आया हुआ है एक ट्रायंगल जो है तीसरा कोण ज्ञात करने के लिए 180 में से 60 और 30 घटा देंगे तो दूसरा आंसर जो 90 आ जाएगा। और ऑप्शन में एक त्रिभुज के कोणों का अनुपात दो अनुपात पाँच है तो त्रिभुज के कोणों का ज्ञात करना है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो सारे अनुपात आप लिख पहले टोटल करेंगे, दो प्लस तीन प्लस पाँच तो टोटल हो गया ये आपका दस, और ये दस अनुपात किसके बराबर है, एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर है। तो सबसे पहला कोण जब दो वाला निकालेंगे तो दो बटे दस इंटू एक सौ अस्सी करेंगे तो पहला वैल्यू आ जाएगा। फिर तीन वाला निकालेंगे तो तीन बटे दस गुणा एक सौ अस्सी करेंगे तो पहला दूसरा आंसर आ जाएगा, और तीसरे में पाँच बटे दस करेंगे और इंटू एक सौ अस्सी करेंगे तो तीसरा आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आंसर्स आपके निकलेंगे। जैसा मैं बता रहा हूँ आपको सोल्यूशन भी थोड़ा थोड़ा बताते जा रहा हूँ। नाइन्थ क्वेश्चन है, साइन थीटा की वैल्यू है बीस बटे उनतीस, तो कोस थीटा और टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है। ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी का क्वेश्चन है, बहुत ईजी होता है। साइन की वैल्यू दे रखी है तो इनका अपोजिट आपको पता ही है कोस और टेन की वैल्यू क्या होती है। अथवा में है कोट बी की वैल्यू पाँच बटे चार है तो सिद्ध करना है कोसेक स्क्वायर बी बराबर एक प्लस कोस कोट स्क्वायर बी होगा। दसवां क्वेश्चन जो है find the arithmetic mean of the first five odd numbers का। और ऑप्शन में जो यहाँ पे संख्याएं दी गई हैं इनका बहुलक यानी कि मोड निकाल देना है। ग्यारहवां क्वेश्चन जो है इसका गुणनखंड करना है, जो x square nine x plus बीस जो है इसको आराम से कर सकते हैं, इनको तोड़ करके आपको गुणनखंड करना है। अथवा में अगर आप वो नहीं करना चाहें तो ये कर सकते हैं, सॉल्व करना है eight into x plus one बराबर सोलह है तो इसमें से एट एक्स प्लस वन हो जाएगा और इधर आ जाएगा तो ये पंद्रह हो जाएगा, एक्स की वैल्यू हो जाएगी पंद्रह अपॉन में एट, ठीक है, पंद्रह अपॉन में एट एक्स की जो एक्स की वैल्यू आ जाएगी, सॉरी ये आपका एट एक्स प्लस एट हो जाएगा तो आठ आपका इधर आ जाएगा, तो यहाँ पर जो है आपकी वैल्यू जो हो जाएगी ये हो जाएगी एक्स की वन हो जाएगी, ठीक है, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन, जब आप सॉल्व करेंगे तो एक्स बराबर एक ही आएगा। बारहवां जो क्वेश्चन है इसमें आपका three mine three a minus four b upon three a plus four b equals to two by five है, तो ए अनुपात बी का मान आराम से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको रेशनल रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और ऑप्शन में है दो संख्याओं का अनुपात ग्यारह अनुपात सोलह है, तो इसमें जोड़ जो क्या जोड़े कि अनुपात तीन चार हो जाए, तो ये भी आसान है। इसके बाद में ज्ञात करना है आपको चार सौ चालीस का पंद्रह प्रतिशत क्या होता है, तो पंद्रह प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे, पंद्रह बटे सौ गुणा चार सौ चालीस, ठीक है, तो आंसर आ जाएगा। इसके बाद में आपका जो दूसरा पूछा गया है दो सौ चालीस का आ, कितना प्रतिशत छियानवे होगा, तो दो सौ चालीस का छियानवे कितना प्रतिशत होगा, तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, छियानवे बटे दो सौ चालीस गुणा सौ, इसमें उल्टा उसमें उल्टा। इसके बाद में आ जाइए चौदहवें क्वेश्चन पे, तो यहाँ पे आपको जो है दो संख्याएं दे रखी है, इसके बीच की दूरी जो है आपको निकाल देनी है। और ऑप्शन में है दिखाए गए ये बिंदु है, ये संरेख यानी कि कोलिनियर है, ये बता देना है आपको, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ही निकलेगा। अब इसके बाद में construct the circum circle of a triangle whose one side is B C दे रखा है छः सेंटीमीटर, एंगल बी पचपन डिग्री और एंगल सी है जो सत्तर डिग्री दे रखा है। Also write of construction, construction आपको लिखनी है, ये प्रकार की सहायता से बनेगा नहीं क्योंकि इसमें पचपन डिग्री और सत्तर डिग्री है, दोनों कोण प्रकार से नहीं बनते हैं, तो आपको अपने चांदी की सहायता यानी कि डी से बनाना पड़ेगा।
इसके बाद में और ऑप्शन में एक ट्रायंगल ए बी सी अंतर्वृत्त की रचना करनी है, जहाँ ए बी चार है, बी सी पाँच है और ए सी छः है। रचना के पद भी लिखने हैं आपको, ये कंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन है। इसके बाद में अगर हम बात करें तो यहाँ पे सोलहवां क्वेश्चन है, बारह सौ रुपये पर पाँच प्रतिशत ब्याज की दर से चार वर्षों का चक्रवृद्धि और मिश्र धन निकालना है आपको, कंपाउंड इंटरेस्ट भी निकालना है और उसके बाद में आपका जो है इसका मिश्र धन भी निकाल देना है, ठीक है। इसके बाद में आ जाइए और ऑप्शन में, तो दो हज़ार रुपये का तीन वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत की दर से साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज दोनों का अंतर ज्ञात करना है। इसके बाद में समीकरण नंबर जो दिया गया है यहाँ पर दो आपको तीन एक्स प्लस टू वाई बराबर ग्यारह और two x plus three y equals to four, तो इनको सॉल्व कर देना है एलिमिनेशन मेथड से। और ऑप्शन में सरल करना है x plus two upon x minus one plus x minus two upon x minus one, इनका एल सी एम लेकर के इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है, जिसका L C M x minus one ही आएगा। अब इसके बाद में अट्ठारहवां जो क्वेश्चन है इसकी बात करें तो यहाँ पर एक घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दे रखी है। घनाभ मतलब हो जाता है आपका क्यूबॉइड, ठीक है। अब क्यूबॉइड है आपका यानी कि क्यूब है, तो क्यूब जो होता है आपका, एक तो आपका स्क्वायर जो होता है वो आपका अलग होता है और क्यूब आपका अलग होता है। तो घनाभ है, घन नहीं है, तो इसकी लेंथ विड्थ हाइट जो दे रखी है आपको इतना, तो find the surface area of the cuboid. तो इसका आपका सरफेस एरिया का फॉर्मूला हो जाएगा L into B plus B into L plus H into B. ये वाला फॉर्मूला जो होता है ये वाला आपको लिख करके सॉल्व कर देना है। और ऑप्शन में एक घन की कोर छः सेंटीमीटर, तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको निकालना है। इसमें भी क्षेत्रफल निकालना है, तो क्षेत्रफल घन का होता है ए स्क्वायर, तो छः का स्क्वायर हो जाएगा तो छत्तीस आ जाएगा इसका टोटल सरफेस एरिया, ठीक है। कितना आ जाएगा टोटल सरफेस एरिया, छत्तीस आ जाएगा। कितने, अच्छा टोटल सरफेस एरिया निकालना है, क्या ना कि एरिया निकालना है, तो आपका टोटल सरफेस एरिया जो हो जाएगा इसका जितने भी सरफेस हैं, एक सरफेस दो तीन चार पाँच छः, तो सिक्स ए होता है, तो सिक्स इंटू सिक्स हो जाएगा, तो छः संगे छत्तीस ही आएगा। सही बात है, छत्तीस ही आएगा इसका six thirty six centimetre square, ठीक है। इसके बाद में आ जाइए, सिद्ध करना है आपको साइन सिक्सटी दे रखा है, two sine thirty cos thirty के बराबर प्रूफ कर दीजिए। ट्रिग्नोमेट्रिक सेक्शन के क्वेश्चन हैं, ऐसे ही आपका और पार्ट में भी है, tan sixty degree minus tan thirty upon one plus tan sixty tan thirty बराबर टेन थर्टी को ही प्रूव करना है। इसके बाद में बीसवां जो क्वेश्चन है इसमें दे रखा है एक आपको टेबल जिसमें क्लास और फ्रीक्वेंसी दोनों दे रखी है, तो इससे आपको जो प्रश्नों के उत्तर देना है। Write lowest limit of the first class, तो लोएस्ट लिमिट आपकी पाँच है। उसके बाद में फाइंड द क्लास इंटरवल, तो सॉरी लोएस्ट लिमिट आपकी पंद्रह है और क्लास इंटरवल जो है पाँच है। Find the cumulative frequency for the given table, तो कम्युनिकेटिव फ्रीक्वेंसी आपको जो है निकाल देनी है। कम्युनिकेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी आपका टू थ्री फाइव सेवन और फोर है, ये आपका निकालना पड़ेगा इसको। इसके बाद में अगर हम बात करें और ऑप्शन का, तो बहुलक यानी कि वैल्यू ऑफ मोड निकालना है दिए गए आंकड़ों से। इसके बाद में इक्कीसवां जो क्वेश्चन है इसमें एक पासे को फेंकने पर चार से अधिक अंक आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो चार से अधिक अंक कितने होते हैं, पाँच आ सकता है और छः आ सकता है, दो ही अंक आ सकते हैं। और पासे में टोटल ही छः अंक छः अंक होते हैं, तो दो अंक आ सकते हैं, यानी कि दो बटे छः करेंगे तो दो से छः को काटेंगे तो दो एकम दो, दो तीन छः, एक बटे तीन जो है इसका प्रोबेबिलिटी आ जाएगा। इसके बाद में <clears throat> दो सिक्के को अगर एक साथ उछालने पर कम से कम एक पर चित ऊपर आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। दो सिक्के हैं तो आपको चित आने की प्रायिकता कितनी है, दो, और दोनों सिक्के तो एक बार ही हो सकता है ऑप्शन, तो एक इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद में बाईसवां जो क्वेश्चन है इसकी बात करें तो यहाँ पे एक समीकरण दी गई है, सूत्र विधि से हल करना है इसको, जो कि है आपका यूजिंग फार्मूला मेथड। और ऑप्शन में जो आया हुआ है यहाँ पे अंडर रूट फाइव और टू अंडर रूट फाइव दो समीकरण है, तो इस समीकरण का जो है मूल है ये, तो समीकरण ज्ञात करना है, मूल तो दिया हुआ है, समीकरण पूछ रहा है। इसके बाद में एक त्रिभुज के निर्देशांक जो है यानी कि कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं, तो इसके निर्देशांक केंद्रक के जो है यानी सेंटर के निर्देशांक आपको बताने हैं। और ऑप्शन में है ये आपके जो बिंदुओं माइनस सेवन जीरो जीरो दस को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदुओं के निर्देशांक आपको बता देना है, मिड पॉइंट जो है उसका। उसके बाद में चौबीसवां जो क्वेश्चन है उसकी बात करें तो यहाँ पर जो है इसमें तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले वृत्त की परिधि तथा क्षेत्रफल दोनों निकालने हैं। त्रिज्या दे रखी है तो सबसे पहले क्षेत्रफल का फॉर्मूला अभी आपने पहले क्वेश्चन में ही देखा था, पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई आर की जगह तीन पॉइंट पाँच रख देंगे, उसका स्क्वायर कर देंगे। और परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, तो टू इंटू पाई और आर आपको देखा थ्री पॉइंट फाइव, तो इसको निकाल देंगे, आराम से निकल जाएगा। किसी घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल 96 वर्ग सेंटीमीटर है तो उसका आयतन निकालना है यानी कि वॉल्यूम निकालना है, तो सबसे पहले आपको उसकी साइड निकालनी पड़ेगी जो कि एरिया दे रखा है nine six, ninety six centimetre square, वो भी घन है, घनाभ नहीं है, तो आपका घन है तो इसका जो है पहले आपको एक साइड निकालनी पड़ेगी, उसके बाद में ही आप इसका वॉल्यूम निकाल पाएंगे। इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पच्चीसवां, इसमें थीटा की वैल्यू तीस डिग्री है तो सिद्ध कर देना है टेन टू थीटा ये बराबर होता है two tan theta upon one minus tan square theta. और ऑप्शन में है एक मीनार के आधार से पचास की दूरी पर एक बिंदु से मीनार की चोटी का उन्नयन कोण पैंतालीस डिग्री का है, तो मीनार की ऊंचाई हाइट हमेशा आपको ज्ञात करने के लिए बोला जाता है। इसके बाद में और जो क्वेश्चन है छब्बीसवां जो लास्ट क्वेश्चन है आपका उसकी बात करें तो कैलकुलेट करना है arithmetic mean of the following table, तो यहाँ पे ये टेबल है, इसका अर्थमेटिक मीन आपको निकाल देना है। और ऑप्शन में है find the median for the following data, तो यहाँ पर ये डाटा है, इसका मीडियन आपको निकाल देना है। तो आशा करता हूँ ये पूरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much for watching this video till the end.